Action camera के लिए सबसे इंपॉर्टेंट एक्सेसरी है उसका एक्सटर्नल माइक, और वो अगर वायरलेस है तो एक्शन कैमरा अपने फुल एक्शन में काम करता है। आपके बहुत सारे कमेंट्स मुझे मिले कि DJI Action 2 के लिए कोई माइक बताइए, और सिर्फ कमेंट इतना ही नहीं था, उसमें एक कंडीशन और थी कि माइक बजट में भी हो। आपने कहा, और इस एक्शन कैमरा के लिए बहुत सारे माइक मैंने टेस्ट किए, प्रीमियम सेगमेंट से लेकर बजट सेगमेंट तक। किसी ने काम किया, किसी ने काम नहीं किया। चलिए बात करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रीमियम सेगमेंट के। तो यहाँ पे DJI mic या mic 2 की बात करें तो यहाँ पे कहने की जरूरत ही नहीं है, वो परफेक्टली इसके साथ काम करता है। I am not showing you any sample because that is working perfectly. अब बात ये आती है कि DJI mic लें या mic 2 लें। तो देखिए, DJI mic की अगर बात करें तो वहां पे ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का कोई ऑप्शन आपको नहीं मिलता, और अगर एक्शन कैमरा की बात करें तो इसके अंदर भी कोई ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का ऑप्शन नहीं है। तो DJI mic 2 यहाँ पे लेने का फायदा नहीं है। तो अगर आप उसके साथ और एक्शन कैमराज यूज करते हैं जैसे कि DJI Action 4, तो इन that case वो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आपको मोर यूजेबिलिटी दे सकता है, क्योंकि वहाँ पे आपको इसके साथ कोई फिजिकल कनेक्शन की जरूरत नहीं है, ब्लूटूथ की हेल्प से ही आप कर पाएंगे, पर इसमें नहीं। तो इसलिए इसके लिए DJI mic 2 लेने का बेनिफिट नहीं है, परंतु ये आपके बीस बाईस हज़ार रुपये खर्च करवा सकता है। आप इतना खर्च नहीं करना चाहते, उससे कम बजट में चाहते हैं, तो यहाँ पे है होलीलैंड का ये लार्क M2, ये आप खरीद सकते हैं, या होलीलैंड के ही दूसरे माइक जो कि कम बजट में आते हैं, लगभग सात से आठ हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाएंगे। वो परफेक्टली काम करते हैं। चलिए सैंपल देख लेते हैं।
होलीलैंड के माइक को टेस्ट करते हैं इसके साथ, और उसको कनेक्ट करने के लिए हमें ये केबल यूज़ करनी पड़ेगी। ऑर्डर तो मैंने ऑल इन वन माइक का किया था, सेलर ने इसको भेजा है। तो एक चीज़ आप भी ध्यान रखें कि जब भी इस तरह के ऑर्डर करें तो अनबॉक्सिंग वीडियो ज़रूर बना लें, जिसके कारण आप सेफ हो सकते हैं। कनेक्ट करने के लिए हम इस USB type C cable का ही यूज़ करेंगे, और यहाँ पर ये इसका डायल है जो कि गेन को कंट्रोल करता है। और अब कनेक्ट करते हैं इसके साथ। और कनेक्ट करने के लिए जैसे मैं पहले बता चुका हूं, अगर आप ये केस सिर्फ ऊपर वाला हिस्सा यूज़ करते हैं तो इसमें कोई माइक या कोई भी चीज़ कनेक्ट करने का ऑप्शन नहीं है। आपको कनेक्ट करने के लिए बैटरी मॉड्यूल की ज़रूरत पड़ेगी, जो दूसरा पार्ट आता है इसका, उसके साथ। और यहाँ पे ये USB type C का पोर्ट है, इसके साथ कनेक्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पे माइक का सिंबल आ चुका है। तो ये इंश्योर हो यहाँ पे हम हो जाते हैं कि जब भी माइक का सिंबल आता है तो इसका मतलब ये कनेक्ट तो हो जाएगा। अब देखते हैं एक बार काम करके कि ये काम करता है कि नहीं करता। मैं छोटा सा वीडियो इसके साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ।
प्रेजेंटली जो वीडियो आप देख रहे हैं वो DJI Action 2 camera के साथ है, और होलीलैंड के इस माइक को मैंने कनेक्ट किया है। मैंने माइक की कोई सेटिंग्स नहीं की चेंज, जैसा है एज it is है, जस्ट ये टेस्ट करने के लिए कि ये काम करता है या नहीं करता। हमें सिर्फ ये टेस्ट करना है, क्वालिटी और वो चीज़ें हैं। तो इसका मैं रिव्यू कर चुका हूँ, आप वो वीडियो देख सकते हैं माइक का, और एक्शन कैमरा का भी मैं रिव्यू पहले कर चुका हूँ, वो वीडियो देख सकते हैं। जस्ट यहाँ पे हम टेस्टिंग कर रहे हैं कि ये माइक काम करेगा या नहीं करेगा।
और अगर आप होलीलैंड के ही लार्क M2 को लेते हैं तो इसके साथ आने वाले ये छोटे छोटे बटन आपके
हेलमेट के अंदर इस तरह छुप जाएंगे कि पता भी नहीं चलेगा और ऑडियो क्वालिटी तो बेस्ट मिलेगी ही। इसलिए थोड़ा सा बजट एक्स्ट्रा खर्च करते हैं तो ये परफेक्ट रहेगा, परंतु इतना भी खर्च नहीं करना तो उससे नीचे चलते हैं लगभग चार हज़ार रुपये के आसपास। तो चार पाँच हज़ार रुपये के बजट में कोई भी माइक जो कि यूएसबी टाइप सी के साथ आता है, सारे इसके साथ काम करते हैं। परंतु यहाँ पे एक पॉइंट ध्यान रखने का है, वो मैं आगे चल के बताऊंगा, पहले माइक डिस्कस कर लेते हैं। तो ऑडियो एरे का माइक हमने पहले रिव्यू किया है, आप उसको देख सकते हैं। वो चार हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाता है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर ही मिल जाएगा। उसके अलावा फिर और कम बजट के अंदर आते हैं तो वहां पे Grenaro के माइक हैं और बोया को हम नहीं भूल सकते। बोया की वी सीरीज इसके साथ काम करती है, आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। दो हज़ार रुपये से ढाई हज़ार रुपये के आसपास वो आपको मिल सकती है डुअल चैनल के साथ। परंतु ये ध्यान रखें कि उसमें आप यूएसबी टाइप सी पोर्ट वाला ही माइक लें। उसका भी रिव्यू मैं पहले चैनल के ऊपर कर चुका हूं। इतने ही प्राइस में Grenaro का माइक भी मिल जाता है, आप वो लेना चाहें वो भी ले सकते हैं, वो भी काम करता है। परंतु मैं यहाँ पे प्रेफर करूँगा बोया के माइक को, क्योंकि उसकी साउंड क्वालिटी बेटर है Grenaro के मुकाबले। अब चलते हैं इससे भी कम सेगमेंट में, तो इससे भी कम क्या, सबसे कम के ऊपर चलते हैं, छः सौ रुपये के आसपास। छः सौ रुपये में wireless mic और इस एक्शन कैमरा के लिए यस मैंने टेस्ट किया, आप भी देख लीजिए।
लगाने के लिए सिर्फ आपके पास एक ही पोर्ट है यहाँ पे, इसमें आपको इसको लगाना है। एंड देखिए यहाँ पे माइक इंडिकेटर आ चुका है, ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पे, इस मीन्स ऑडियो ले रहा है। प्रेजेंटली जो भी ऑडियो आपको सुनाई दे रही है वो इसी माइक से है, wireless mic. सिक्स हंड्रेड रुपये के आसपास का ये माइक है, तो सिक्स नाइन्टी नाइन मान लो, ऑफर वगैरह लगा के छः सौ रुपये के आसपास बजट में है। और बजट में काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको इस माइक से मिल जाता है। बट एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है, कई बार क्या होता है कि जब माइक का मॉडल चेंज होता है तो वो मे बी इसके साथ काम करे या ना करे, तो उसके लिए फिर आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। तो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, उसी से परचेज कर लीजिएगा।
तो यहाँ पे आपने देखा कि बजट के अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी मिलती है। माइक कौन सा है?
Digitek का D W M zero zero one mic है,
छह सौ रुपये के आसपास आपको मिल जाता है और साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो अगर आप बजट में ढूंढना चाहते हैं तो ये ले सकते हैं, या इसी टाइप के और भी दूसरे टाइप सी के माइक मिलते हैं वो आप ले सकते हैं, परंतु छह सौ रुपये में आपको अच्छी क्वालिटी मिलती है तो किसी और के बारे में क्यों सोचना। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, कर दो ऑर्डर। पर आपका क्वेश्चन हो सकता है, आपने स्टार्टिंग में कहा था कुछ बात आपको बतानी है, यस चलते हैं उसी पॉइंट के ऊपर। हम जुगाड़ के बारे में बहुत सोचते हैं और ऐसे में हम कई बार सोचते हैं कि इस तरह के अडेप्टर काम कर जाएंगे। ये USB type C to three point five M M audio adapter है और आपको मैं बताऊं कि मैंने इसको अलग-अलग टाइप के माइक के साथ अलग-अलग तरीके से, इवन ईयरफोन्स जो आते हैं फ़ोन के लिए उसके साथ भी, दूसरे माइक्स के साथ भी बहुत सारे तरीके से टेस्ट किया एंड ये काम नहीं करते। तो जुगाड़ के चक्कर में मत रहना। छह सौ रुपये में मैं आपको सबसे कम प्राइस के अंदर माइक बता चुका हूँ, वो आप खरीद सकते हैं। और थोड़ा सा बेटर क्वालिटी चाहते हैं, आपके हेलमेट के अंदर लग जाए और साउंड क्वालिटी, नॉइस कैंसलेशन एक बेस्ट क्लास की आपको मिले, तो आप खरीद सकते हैं होली लैंड का लार्क M2। परंतु आप इतना भी खर्च नहीं करना चाहते और बिल्कुल लो लेवल पे भी नहीं चाहते, आप चाहते हैं कि थोड़ी सी अच्छी ऑडियो क्वालिटी मिल जाए, तो आप बोया का माइक खरीद सकते हैं। इन सभी माइक के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दिए हैं, आप जो भी खरीदना चाहें लिंक के ऊपर क्लिक करके ही खरीदें, सो दैट कि आप एक सही माइक खरीद पाए और इस चैनल को आपके उस क्लिक से हेल्प मिले अच्छे अच्छे रिव्यूज़ देने के लिए। और भी बहुत सारे कमेंट्स आपकी तरफ से मिले, जैसे कि ये अपडेट नहीं होता, इसके साथ हीट केस का क्या इफेक्ट होगा, उसके बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर। तब तक आपके हमेशा की तरह कोई भी क्वेश्चन या सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना ना भूलें। So this was all about for the day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.